Hello friends, welcome to eduhubonlineclasses। मैं हूं जयंत। तो दोस्तों आज वीडियो में पटवार रिजल्ट के ऊपर डिस्कस करूंगा कि पटवार का जो आपका final result है वो कब तक आने की संभावना है, या आपका जो final result आने के बीच में क्या रुकावट आ रही है। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं एक बात, अभी तक जो है 943 स्टूडेंट्स का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाकी है। तो पहले जो है आपका 943 स्टूडेंट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के लिए उनको पर्सनली लेटर भेजा गया है। बहुत सारे बच्चों के पास लेटर पहुंच गया है और उनको टाइम दिया गया है कि आप अपना जो है लेटर मिलते ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएं। जैसे ही वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लेंगे तो आपके पास में अप्रोक्स मई के फर्स्ट वीक में 1 या 2 मई तक आपके पास प्रोविजनल लिस्ट आ जाएगी। प्रोविजनल लिस्ट क्या होती है? प्रोविजनल लिस्ट वो होती है फ्रेंड्स जिसके अंदर कुछ और बच्चों के क्या है कि डॉक्यूमेंट के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स हैं तो उनको ठीक करने का समय दिया जाएगा, 7 से 8 दिन का उनको टाइम दिया जाएगा, या कुछ डॉक्यूमेंट पूरे नहीं है तो वो डॉक्यूमेंट लाने हैं और उनको सही करना है। तो पहले आपकी आएगी प्रोविजनल लिस्ट, उसके बाद जो है final result के लिए आपको वेबसाइट के ऊपर 7 दिनों के बाद जैसे ही आपकी प्रोविजनल लिस्ट आ जाएगी उसके 7 से 10 दिनों के अंदर अंदर आपके पास आपके जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की वेबसाइट पर final result आ जाएगा। final result को लेकर उपेन्द्र यादव जी ने भी अभी-अभी ट्वीट किया है और कहा है कि पटवार भर्ती 2019 का जो final result है उसको जल्द से जल्द है जारी कर देना चाहिए। मतलब सभी जगहों से अब अपडेट आ रहे हैं कि पटवार भर्ती का जो final result है उसको जल्द से जल्द जारी कर दीजिए। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए पटवार भर्ती का जो final cut off है उसके ऊपर भी वीडियो बना रखा है, वो वीडियो भी आप जरूर चेक करें कि आपकी जो final cut off रहने वाली है वो क्या रहने वाली है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद आपके सिलेक्शन के लिए क्या कट ऑफ रहेगी, उसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है, तो एक बार उसको जरूर चेक करें। कोई भी डाउट है तो प्लीज कॉल, कमेंट और व्हाट्सएप तीनों कर सकते हैं। Thank you, bye bye, have a nice day.